नमस्कार, स्वागत है आपका Samachar Express में और मैं आपके साथ विदिशा शांडिल्या। गत दिवस अमेरिका की कैपिटल बिल्डिंग में हुई हिंसा की जहां दुनिया के लगभग सभी बड़े नेताओं ने आलोचना की, वहीं अब ट्रंप ने भी अपना एक बयान जारी किया है। हालांकि पहले ट्रंप, उनके नेता व इवांका अपने समर्थकों को देशभक्त कह रहे थे, लेकिन अब ट्रंप ने बैकफुट पर आकर इस हिंसा की कड़े शब्दों में निंदा करते हुए अपने ही समर्थकों को दंगाई व घुसपैठिया कहकर संबोधित किया है। आपको बता दें कि शुक्रवार सुबह ट्रंप ने मीडिया से रूबरू होते हुए कहा कि सभी अमेरिकियों की तरह मैं भी इस हिंसक तबाही और मारपीट की घटना से काफी गुस्से में हूं। मैंने तुरंत ही नेशनल गार्ड और फेडरल लॉ एनफोर्समेंट से बिल्डिंग को सुरक्षित करने और घुसपैठियों को बाहर निकालने का आदेश दिया था। अमेरिका हमेशा से लॉ एंड ऑर्डर पसंद करने वाला देश है और हमेशा ऐसा ही रहेगा। इसके आगे ट्रंप ने कहा कि जो भी लोग इस हिंसा में शामिल थे वे हमारे देश का प्रतिनिधित्व नहीं करते हैं। जिन्होंने भी कानून तोड़ा है उन्हें इसकी सजा मिलेगी। चुनाव खत्म हो गए हैं और अब हमें बाकी कामों पर फोकस करना होगा। मेरे कैंपेन ने सभी कानूनों से इन चुनाव नतीजों को चैलेंज करने की कोशिश की और अब आगे बढ़ने का वक्त है। मैं अमेरिका में चुनाव प्रक्रिया के सुधार का समर्थक हूं और इसके पक्ष में आवाज उठाता रहूंगा। यहां आपको बता दें कि अमेरिका में हुई इस हिंसा के बाद ट्विटर ने 12 घंटे, इंस्टाग्राम ने 24 घंटे और फेसबुक ने अनिश्चित काल के लिए डोनाल्ड ट्रंप का अकाउंट लॉक कर दिया था। फेसबुक प्रमुख मार्क जुकरबर्ग द्वारा इसकी जानकारी दी गई थी, जिसमें उन्होंने कहा था कि पिछले 24 घंटों की चौंकाने वाली घटनाओं ने साफ कर दिया है कि निवर्तमान राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप अपने कार्यकाल के बचे हुए दिनों का इस्तेमाल अपने चयनित उत्तराधिकारी जो बाइडेन को शांतिपूर्ण और कानूनी तरीके से सत्ता हस्तांतरण को बाधित करने के लिए करना चाहते हैं। मार्क जुकरबर्ग ने आगे कहा कि ट्रंप ने अपने समर्थकों की निंदा करने की बजाय संसद भवन पर हमला करने के लिए उनको शाबाशी देने के लिए इस प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल किया। ट्रंप की इस हरकत ने न सिर्फ अमेरिका बल्कि दुनिया भर के लोगों को चिंता में डाल दिया है। हम लोगों ने कल उनके बयान को हटा दिया था क्योंकि हमने ये तय किया था कि उनके बयान का असर और मकसद हिंसा भड़काना है। हमें यकीन है कि इस दौरान राष्ट्रपति को इस प्लेटफॉर्म को इस्तेमाल करते रहने की इजाजत देने का खतरा बहुत ज्यादा है। इसलिए हम लोगों ने राष्ट्रपति की फेसबुक और इंस्टाग्राम पर लगी पाबंदी को अनिश्चित काल के लिए और कम से कम अगले दो हफ्तों के लिए, जब तक कि सत्ता का हस्तांतरण शांतिपूर्ण तरीके से नहीं हो जाता, बढ़ाने का फैसला लिया है। जानकारी के लिए बता दें कि गत दिवस ट्रंप समर्थकों द्वारा अमेरिका की राजधानी वॉशिंगटन डीसी में कैपिटल बिल्डिंग पर हमला कर दिया गया था, जिसमें एक महिला की गोली लगने से मौत भी हो गई थी।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें।
धन्यवाद।
JBD Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lightning.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.